दुनिया भर में आज भारतीय सेनाओं का लोहा माना जा रहा है। आने वाले दिनों में indian Navy दुनिया की सबसे ताकतवर नौसेना में शामिल हो जाएगी। दरअसल जल्द ही भारतीय नौसेना को 27 सबमरीन मिलने जा रही है, जिसमें विश्व की सबसे शक्तिशाली पनडुब्बियां शामिल हैं। ये पनडुब्बियां परमाणु, बैलिस्टिक मिसाइल जैसे घातक हथियारों से लैस होंगी। यही वजह है कि इन्हें स्ट्रैटेजिक स्ट्राइक न्यूक्लियर सबमरीन कहा जाता है। दरअसल आईओआर में चीन ने हिंद महासागर में जासूसी काफ़ी बढ़ा दी है। चीन का रिसर्च शिप she यान छह कोलंबो पोर्ट पर आया है, जो वैज्ञानिक शोध के साथ ही दूसरे देशों की जासूसी भी करता है। खबर है कि यह शिप तीन महीने तक कोलंबो में रुकेगा। ऐसे में भारत को भी आईओआर में अपनी ताकत और ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है। Arihant class ballistic missile submarine Bharat की सबसे बेहतरीन पनडुब्बियों में से एक है। इसमें चार पनडुब्बियां हैं। फिलहाल दो सर्विस में हैं, एक हाल ही में लॉन्च हुई है जबकि एक बन रही है। अरिहंत क्लास की सबमरीन में आईएनएस अरिहंत और आईएनएस अरिघात शामिल हैं। ये सभी परमाणु ईंधन संचालित पनडुब्बियां हैं। Arihant class ballistic missile submarine के अलावा थ्री एस पाँच क्लास की बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन भी बनाई जाएंगी। छह न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन भी बनेंगी। भारत की छह न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन बनाने की भी तैयारी है। इनमें वरुणास्त्र हैवी वेट टॉर्पीडो होंगे। निर्भय, ब्रह्मोस और ब्रह्मोस दो हाइपरसोनिक लैंड अटैक और एंटी शिप क्रूज मिसाइलें लगी होंगी। तलवारी क्लास की छह अटैक सबमरीन प्लान में थीं, पाँच सेवा में है। साल के अंत तक छठी पनडुब्बी भी नौसेना में शामिल हो जाएगी। प्रोजेक्ट पचहत्तर आई में बनेंगी छह सबमरीन। इसके साथ ही प्रोजेक्ट पचहत्तर आई क्लास में छह अटैक सबमरीन भी बनाए जाएंगे, जो तीन से चार हजार टन डिस्प्लेसमेंट की पनडुब्बियां होगी, जिन्हें anti surface warfare, anti submarine warfare, ISR, special operations forces के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा प्रोजेक्ट छिहत्तर क्लास के तहत भी छह अटैक सबमरीन बनाई जाएंगी।